आज भारत 21 सदी की आधुनिक आवश्यक्ताओं के मुताबिक नई व्यवस्ताओं का निर्मान कर रहा है। इन नई राष्ट्य शिख्षानिती इसी को ध्यान में रखते हुए बनाई गई है। हम इतने वर्षों से स्कूलों में पढ़ाई के नाम पर अपने बच्चों को केवल किताबी ज्यान दे रहे थे। नई राष्ट्य शिख्षानिती उस पूरानी अप्रासांगी की ववस्ता को परिवर्तित कर रही है। राष्ट्य शिख्षानिती प्रैक्टिकल पर है आधारित है। अब जैसे आपको और टीचिंग और लर्निंग अब कहां जाता है टीचिंग काल घंड पुरा हो गया। अब लर्निंग के ही द्वारा शिख्षा को आगे बढ़ाना है। अब जैसे आपको मिट्टी के बारे में कुछ बताना है। चाक के बारे में कुछ सिखाना है। अगर आप बच्चों को लेकर कुमार की गर जा सकते हैं। आप कुमार के गर जाएंगे तो उन्हें बहुत सी चीजे देखने को मिलेगी। किन परिस्तितियों में कुमार रहते हैं कितनी महनत करते हैं। एक व्यक्ति गरीबी से वहार आने के लिए कितने प्रयास कर रहा है। और इससे बच्चों में सम्विधन सिलता जगेगी। मिट्टी से कैसे सुराही बनती हैं, मटके बनते हैं, गड़े बनते हैं। बच्चे ये सब देखेंगे। अलग-अलग तरह की मिट्टी कैसी होती है। ये सारी चीजे प्रत्यक्ष नजर आएगी। ऐसी प्रैक्टिकल एप्रोच राष्ट्य शिक्षा निती का बहुत प्रमुक्तत्व है। साथियों अनोखे प्रयोग करने वाले और टीचिंग और लर्निंग का डिबेट तो इन दिनों सुनने को मिलता है। लेकिन मैं अपने बच्पन की एक घटना आपको बताता हूं मुझे मेरे अपने एक सिक्षक याद आ जा रहे है। मेरे प्राइमेरी सिक्षट वो साम को जब स्कूल से घर जाना होता था तो बच्चों को कुछ नुकुछ काम देते थे और होमबर्क वाला नहीं कुछ और ही खात देते थे। आत्य के जैसे हो कहते थे अचा भजल तुम ऐसा करना कल दस चावल लेकर की आज आना गूआश्ट ओक दे चैसरी खते लिखती तुम दस मुण यहां और होताय से खता है हुआने दस म्वारब सिरसे करिसे कुछ घर जातन ब्लंप होताता थे और मुझे गेहू लाना है है चावल लाना है गर जाते अनकों कि पहले अपने मा मा से कहैता था मुझे कल teacher ने अद vivanda कि बना रहता है लेकिन क्लास में जब हम जाते थे तो हमारे तीचर उन सब को इखता कर देते थे और सब को कहते थे अलग लग लोंगं को अजय को तुम ऐसा करो इस पांच भूंग निकालो-ग Darupa तुम तीन चने निकालो तीसरे को कर स्ट याने वो चने को पहτ Чानना लग जाता है वो मूं को पहचानता है उसको नंबर याद रहा है यान एक ऐसी उनकी प्रैक्टिकल विवस्ता थी हमारे लिए बेड़ा जब लगता था लेकिन वो सिखाने का उनका तरीका था जब हम एक साल पुरा हो गया अगले साल गये तो भी वही टीचर थे तो उन्होंने फिर से वही पुछने का अधी था मैं तो मैंने घाए तो पिछरी साल आपने करवाया तो दूबारा क्यों करवा रहे हो बोले चुप रहे तुम तुम मेरा काम करो ठीक है जो कहाम लेकर के आ गए लेकिन दूसरे साल उन्होंने बदल दिया उन्होंने हरे की आंग पर पट्टी बांदी और उन्होंने कहा स्पर्स से तुम तह करो मुंग कौन सा है चना कौन सा है और स्पर्स वाली इंदिरिय की क्या सामर्त है उसकी शिक्षा उन्होंने बड़ी सरलता से दे दी थी दोस्तों एक टीचर जब आपके अंदर इन्वाल हो जाता है तो कैसे करता है यह मैं अपना अनुभव बताता हूँ आप कल्ग मा कर सकते हैं इस एक एक्टिविटी से हमें कितना लाभ होता है हमें गिंती के बारे में पता चला हमें दालों के बारे में पता चला हमें रंगों के बारे म के साथ हमारी पढ़ाई कराते थे प्रेक्टिकल के साथ पढ़ाई यही नेशनल एजुकेशन पॉलिसी की मूल भावना भी है और इसे जमीन पर उतारने की जिम्मादारी आप सब को निभानी ही है साथियों राष्ट्रिय शिक्षानिति में जो एक बड़ा प्रावधान किया गया है वो हमारे गाउं देहात और छोटे शहरों को यह शिक्षेकों की बहुत मदद करने वाला है यह प्रावधान है मात्रू भाषा में पढ़ाई का हमारे देश में अंग्रेजों ने डाई सो साल राज किया लेकिन फिर भी अंग्रेजी भाषा एक वर्ग तरकी ही सिमित रही थी दुरूभाग्य से आजादी के बाद ऐसी ववस्ता बनी कि अंग्रेजी भाषा में ही शिक्षन को प्रात्विक्ता मिलने लगी माता पिदाभी बच्चों को अंग्रेजी भाषा में पढ़ाने के लिए प्रेरित होने लगे इसका नुक्षान मेरे टीचर यूनियन ने कभी इस पर सोचा है कि नहीं सोचा है मुझे मालूम नहीं है आज मैं आपको बता रहा हूँ जिस समय आप सोचेंगे इस मिशे पर इस सरकार की जितनी तारिफ करेंगे उतनी कम होगी क्या हुआ जब यह अंग्रेजी अंग्रेजी चलने लगा तो गाव देहात और गरीब परिवार के हमारे उन लाखों सिख्षकों को जो कि मात्रु भाषा में पढ़कर निकल रहे थे वो कितने ही अच्छे सिख्षे को लेकिन उनको अंग्रेजी सिखने का अवसंद नहीं मिला था अब उनके लिए नोकरी का खत्रा मंडराने लग गया क्योंकि अंग्रेजी का महूल चल गया आपकी नोकरी और आप देसे साथ क्योंकि भविश्य में भी नोकरी निस्थित करने के लिए हमने मात्रु भाषा में सिख्षा पर बल दिया है जो मेरे सिख्षक के जीवन को पढ़ावा देती है इसका बहुत बढ़ा लाब आपको मिलेगा इसका बहुत बढ़ा लाब हमारे गाउं से आए वह गरीब परिवार चाहे हुए युवाओं को मिलेगा सिख्षक को मिलेगा नोकरी के लिए अवसर त्यार हो जाएगा